Hello friends, welcome my YouTube channel. आज लेके आया हुआ एक house design देख सकते हो, कुछ इस तरह का है। इसका सामने का डिज़ाइन है, देख सकते हो, नॉर्मल डिज़ाइन है, एल टाइप, और forty two feet by twenty three feet लंबा है ये house design है। तेईस फीट बाई बयालीस फीट के अंदर ये एल टाइप house design. एक सब्सक्राइब देख सकते हो। ये आउटसाइड का व्यू कुछ इस तरह का आने वाला है। वीडियो में देख सकते हो यह नॉर्मल डिज़ाइन किया हुआ है, और हाई डिज़ाइन करना चाहते हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। कलर करके पूरा खूबसूरत वीडियो लेके आ जाऊंगा आप लोग के लिए। और ये कलम देख सकते हो, वाइट कलर बीम और कलम, उसका टू डी प्लान दिखाएंगे, थ्री डी में भी दिखाएंगे। ठीक देख सकते हो थ्री डी में इसको कुछ इस तरह का आने वाला है। और बारिंदा में एक स्टेप देखने के लिए मिल जाएगा नेक्स्ट फ्लोर जाने के लिए। चलिए उसका इन साइड में ये सामने का परिंदा का साइज कलर किया है, देख सकते हो कुछ इस तरह का आने वाला है कलर करने के बाद। ये top angle view next floor का देख सकते हो। ये सिंगल स्टोरी हाउस प्लान है। और ये आसाम टाइप भी बना सकते हो। आसाम टाइप बनाने से खर्चा कम आएगा आपका, लागत कम आएगा। चलिए अभी इसका टू डी प्लान देख लेते हैं। ये देख सकते हो कलम यूज़ किया है मैंने। ये टू डी प्लान है, देख सकते हो, twenty three feet by forty two feet. Kitchen का साइज है twenty three feet by twelve feet का अंदर किचन देखने के लिए मिल जाएगा। और दो बेडरूम का साथ ये house design है, fourteen feet by fourteen feet, दो बेडरूम देखने के लिए मिल जाएगा। Assam H D house plan में पहली बार आ रहा है तो सब्सक्राइब करना। ये बेलकोनी का साइज़ मिलेगा thirty one feet by nine feet. बारिंदा का साइज़ देख सकते हो। और इस तरह वीडियो देखने चाहता हो देखने चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, वीडियो लेके आ जाऊंगा आप लोग के लिए। और ये टॉप एंगल व्यू रूम का कुछ इस तरह का आने वाला है। और थोड़ा थोड़ा नॉइज़ आ रहा है इसलिए थोड़ा एडजस्ट कर लेना। Thank you for watching the video. मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye all my YouTube family friends. Video अच्छा लगेगा तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना ना भूले। Assam H D house plan. Thank you so much, bye.